जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Anokha Andazz में। आज हम लोग Hygrometer के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hygrometer. A wet and dry bulb thermometer is used to calculate the relative humidity of atmosphere. यानी कि जो Hygrometer रहता है इसमें एक ड्राई बल्ब रहता है और एक वेट बल्ब Thermometer रहता है। यानी कि यहाँ पर हम लोग देखेंगे दो तरह का यहाँ पर हम लोग को Thermometer देखने को मिलेगा, एक वेट देखने को मिलेगा और एक ड्राई देखने को मिलेगा। और ये यूज्ड होता है relative humidity को मेज़र करने के लिए, यानी कि atmosphere पे जितना भी relative humidity है उसको ये मेज़र करता है ड्राई और वेट बल्ब Thermometer से। These are two identical thermometers mounted together. यहाँ पर दो हम लोग को सेपरेटली आइडेंटिकल Thermometer देखने को मिलेगा, एक होगा ड्राई वाला और एक होगा वेट वाला। तो ये दोनों अलग अलग रहता है, लेकिन वो लोग दोनों जो है वो एक ही बोर्ड पर माउंट किया जाता है, लेकिन ये दो अलग अलग आइडेंटिकल Thermometer रहता है। The bulb of one thermometer is exposed to the air, where the second bulb is wrapped with a piece of muslin which is being kept con constantly moist because it is dipping into a small container with water in it. जो एक यहाँ पर Thermometer है वो एक्सपोज किया गया है एयर में, यानी कि वो एयर के कांटेक्ट में डायरेक्टली रहता है, लेकिन जो एक रहता है Thermometer वो मुस्लिन क्लॉथ से रैप किया हुआ रहता है और वो जो है वो कंटेनर जिसमें पानी भरा हुआ है उसमें वो डिप रहता है। यानी कि एक Thermometer जो है वो एयर के कांटेक्ट में है और एक जो है वो वाटर के कांटेक्ट में है। तो यहाँ से हम लोग समझ सकते हैं कि जो ड्राई वाला बल्ब Thermometer है वो एयर के कांटेक्ट में होगा, तभी तो वो ड्राई है, और जो वाटर के कांटेक्ट में है वो वेट बल्ब Thermometer है। Wet bulb thermometer gives a lower lower temperature. जो वेट बल्ब Thermometer रहता है वो हमेशा एक लोअर टेम्परेचर को दिखाता है। क्यों दिखा रहा है? क्योंकि सिंपल सा बात है कि वो पानी में यहाँ पर डिप किया हुआ है, यानी कि मुस्लिन क्लॉथ से उसको डिप करके उस Thermometer पे जा रहा है, तभी तो वो वेट है। तो वाटर के कांटेक्ट में आने से जो उसका टेम्परेचर है वो नीचे गिर जाता है, यानी कि वो लोअर टेम्परेचर को यहाँ पर दिखाने लगता है। तो इसी को बोलते हैं वेट बल्ब Thermometer. और ड्राई बल्ब Thermometer जो रहता है वो डायरेक्टली कांटेक्ट में रहता है एयर का। तो ये हो गया ड्राई बल्ब Thermometer.
यहाँ पर एक पानी का कंटेनर है जो कि एक मुस्लिम क्लॉथ से डिप किया गया है वेट में, और ये ड्राई बल्ब का टेम्परेचर, ये वेट बल्ब का टेम्परेचर है हमारा। रीडिंग लेने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो रेड वाला मार्क दिख रहा है वहाँ से ड्राई बल्ब का रीडिंग लेंगे, और वैसे ही सेम हम लोग यहाँ पर वेट बल्ब में भी करेंगे, जहाँ पर रेड मार्क दिख रहा है वेट बल्ब में, वहाँ से हम लोग रीडिंग लेंगे। तो रीडिंग ले लेंगे जब हम लोग, तो वो डिग्री सेल्सियस में लेंगे, दोनों में, वेट वाले में भी और ड्राई वाले में भी। तो देखो यहाँ से हम लोग अब रीडिंग लेंगे अपना।
ये देखेंगे ये हमारा एक Hygrometer है यहाँ पर। तो वेट बल्ब Thermometer और ड्राई बल्ब Thermometer, ये एक दो आइडेंटिकल यहाँ पर ट्यूब्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं कि जो अलग अलग Thermometer है। तो जो वेट वाला है वो यहाँ पर एक मुस्लिन क्लोथ से डिप करके वो वाटर कंटेनर में डाला हुआ है, तो इससे हम लोग समझ सकते हैं कि ये वेट है। और ड्राई वाला डायरेक्टली कांटेक्ट में रहेगा एटमॉस्फेयर के। तो इसका हम लोग को रीडिंग लेना है। तो रीडिंग लेने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, ये जो बीच में रेड कलर का यहाँ से लाइन जा रहा है, तो यहाँ से हम लोग रीडिंग लेंगे। यहाँ पर एक फ़ॉरेनहाइट का कॉलम बना है और एक सेल्सियस का है, तो हम लोग सेल्सियस में यहाँ पर इसको मेज़र करेंगे। तो सेल्सियस में हम लोग देखेंगे ड्राई बल्ब Thermometer जो है और वेट बल्ब Thermometer है वो कितना है। तो हम लोग यहाँ से रीडिंग देख लेंगे कि जो ड्राई वाला बल्ब Thermometer है वो ट्वेंटी वन है, जबकि जो वेट वाला Thermometer है ये फोर्टीन पॉइंट फाइव कुछ आ रहा है, क्योंकि टेन के ऊपर जा रहा है ना, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, तो फोर्टीन पॉइंट फाइव समथिंग आ रहा है। तो ये हो गया ड्राई बल्ब का और वेट बल्ब का रीडिंग। तो इसको हम लोग एक जगह पर लिख लेंगे, फिर इसको कैलकुलेशन हम लोग को देखना है। Hygrometer का रीडिंग लेने के लिए हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले तो एक ऐसा टेबल बनाना है, उसमें ऊपर में लिखेंगे हम लोग table for recording wet bulb and dry bulb temperature, यानी कि हम लोग को यहाँ पर वेट बल्ब का और ड्राई बल्ब का टेम्परेचर कितना है, जो कि हम लोगों ने डिग्री सेल्सियस में लिया था, उसको हम लोग को यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है। तो पहले हम लोग एक डेट का कॉलम बनाएंगे, उसके बगल में टाइम रहेगा, फिर ड्राई बल्ब टेम्परेचर जो कि डिग्री सेल्सियस में हम लोगों ने लिया है, फिर वेट बल्ब का टेम्परेचर जो कि डिग्री सेल्सियस में है, फिर इसका डिप्रेशन निकालेंगे और फिर relative humidity जो परसेंटेज में दिया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पर डेट लिखते हैं, तो आज का डेट लिखते हैं जैसे ten one twenty twenty three है आज, तो मान लेते हैं ये डेट हम लोग लिखते हैं। टाइम हो रहा है अभी वन थर्टी पी एम हो रहा है। तो हम लोगों ने रीडिंग लिया था तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर आया था ट्वेंटी वन और जो वेट बल्ब टेम्परेचर था वो फोर्टीन पॉइंट फाइव आया था। डिप्रेशन निकालने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है कि ड्राई बल्ब का टेम्परेचर जो है और जो वेट बल्ब का टेम्परेचर है दोनों को माइनस कर देंगे हम लोग। तो यहाँ पर ड्राई बल्ब का हम लोग देख रहे हैं ट्वेंटी वन आ रहा है और वेट बल्ब का फोर्टीन पॉइंट फाइव आ रहा है, तो twenty one minus fourteen point five करेंगे तो हम लोग को यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस दिख रहा है। तो ये आ गया हम लोग का डिप्रेशन। relative humidity निकालने के लिए हम लोग अब क्या करेंगे, वेट वाले बल्ब का जो कॉलम है इसको छोड़ देंगे। अब हम लोग को ड्राई बल्ब टेम्परेचर देखना है और डिप्रेशन को देखना है। तो अभी एक चार्ट आएगा, उसमें हम लोग ड्राई बल्ब टेम्परेचर को देखेंगे और उसका डिप्रेशन देखेंगे। और जो मान लो यहाँ से कॉलम जा रहा है ड्राई बल्ब टेम्परेचर का और इधर ऊपर में कहीं पर लिखा हुआ है डिप्रेशन का, तो ये लाइन और ये जहाँ पर हमारा डिप्रेशन आ रहा है वो जहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा वो वाला जो पॉइंट आएगा यही हमारा relative humidity हो जाएगा।
यहाँ हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर ये वाला जो कॉलम जा रहा है इधर, ये हम लोगों का ड्राई बल्ब का है, यानी कि जो ड्राई बल्ब का टेम्परेचर दिया हुआ है वो इस वाले कॉलम में दिया है। और ऊपर देखेंगे यहाँ पर डिप्रेशन ऑफ वेट बल्ब लिखा है, तो यहाँ पर ये वाला जो लाइन मैंने अभी कलर कर रहे हैं, तो ये वाला जो है ये पूरा डिप्रेशन का लाइन है। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे ये ऊपर वाला डिप्रेशन का लाइन हो गया और नीचे वाला जो है वो ड्राई बल्ब का इधर से जा रहा है लाइन। तो अब हम लोग यहाँ पर relative humidity निकालने के लिए क्या करेंगे, relative humidity निकालने के लिए हम लोग अपने ड्राई बल्ब टेम्परेचर और डिप्रेशन को देखेंगे। ड्राई बल्ब जो टेम्परेचर था वो 21 आया था, तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर इस जगह पर कुछ 21 आ रहा है। उसके बाद हम लोग डिप्रेशन देखेंगे तो 6.5 आया था, तो 6.5 जो है यहाँ पर ऊपर में आ रहा है, इधर 6.5। तो ये 6.5 और 21 का कॉलम जहाँ पर मैच कर रहा है, 6.5 और 27 का कॉलम मैच कर रहा है कहाँ पर, तो 45 के पास मैच कर रहा है। तो 45 के साथ जब मैच कर रहा है तो ये हो गया हमारा relative humidity. तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे ड्राई बल्ब टेम्परेचर 21 था, जो 21 यहाँ से जा रहा है, और डिप्रेशन जो है वो 6.5 है। तो 6.5 डिप्रेशन और 21 जहाँ पर मीट कर रहा है आपस में, यानी कि 45 के पास मीट कर रहा है, तो ये हो गया हमारा relative humidity जो कि परसेंटेज में आएगा। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पर हम लोगों ने वैसे ही relative humidity 45 लिया है। तो क्या किया, जो ड्राई बल्ब टेम्परेचर था और डिप्रेशन था वो दोनों को मैच किया, और जहाँ पर वो दोनों इंटरसेक्ट किए वहाँ पर जो पॉइंट आया वो हमारा relative humidity हो गया।